सब्सक्राइब दोस्तोर टेक्निकल अनेलसिस दी आई दी वीडियो जिता ड़स वागते एदो पहला आपाँ टेक्निकल अनेलसिस दी वीडियो वेच ट्रेडिंग वीडियो नू किमे वरतना है उदे तो लेके स्पोर्ट और रिजिस्टेंस, प्राइज एक्शन थियोरी, व जिरूर देख लेओ, तो RSI 11 दा इंडिगेटर है, इंडिगेटर दा मतलो इशारा, जिमें के उदा आर्नवज्यों आपा रोड ते चाल रहे हुए, ते आपने तो सामने वाली गड़ी आपानू कोई इशारा देन दिए, यानि के हो सकता है किसे पासे नू मुड़न दा इ इशारा देन देया, पर कई अरी कोई अंजान ड्राइवर भी बैठा हो सकता है, ते ओ इशारा गल्त भी दे सकता है, इशारा एधर दा देता ते गड़ी मोडली एधर नू, ते ओधो फिर एक्सिडेंट होई जानता है, तो इसे तरह जिड़ा इंडिगेटर है, या अपन इसे करके इंडिगेटर जदो भी आपां वर्तने है, तो बहुत ही सोज समझ के त्यान नाल वर्तने है, तो इदे नाल नाल, बाकी भी आपां टेक्निक्स जरूर वर्तने हैं, जवें प्राइस एक्शन टेक्निक, ओ जरूर नाल आपां वर्तने रहना है, चार्ट नू भी के चार्ट आपानू की दिखा रहे है यह नहीं के सिर्फ आपा कला कोई एक इंडिगेटर ला देता ते ओधे एकोर्डिंग ही आवदा स्टेप चक लिया तो इसलिए इंडिगेटर आपानू एक तो ज्यादा इशारा ही कर दे है बाकी सारा कोईश आपा जिड़ा है गया है उप प्राइस एक्षन दे अकॉर्डिंग ही करना हुँ दे है यहां आप दी होर जो भी टेकनीक तो असी वर्ते रहे है ओ जरूर वेच वर्त नहीं है यहां आपा कैसा कोईए है कि आपा एक तो ज़्यादा इंडिगेटर वर्त नहीं हुँ दे है इंडिगेटर आपानू एकतना अधा कनफर्म ही करता है पि जो असी प्राइस एक्षन तो देख रहे हैं कि वाकई इंडिकेटर भी उदर नो इशारा कर रहे हैं भी मार्केट उदर नो जाओगी के नहीं जाओगी ता सब तो पहला आज आपा जो इंडिकेटर बारे गल करन जा रहे हैं वो है RSI RSI मतलब Relative Strength Index वैसे फुल फाम याद रखन दी लोडनी ता आओ इनू चार्टे देख देयां कि चार्टे आपा इनू किमें देखांगे किमें एदा यूज करना है ता चार्टे सब तो पहला आपा ट्रेडिंग व्यू खोल रहना है वो ता ता नू पता ही होना है पहली वीडियो चापा ओ गल कार चुके हैं कि ट्रेडिंग व्यू नू किमें वर्त नै एथे इंडिकेटर दा जड़ा अप्शन है गया एनू क्लिक करना है एथे आपने सा आपा येलो येलो लाइन आरी है फिकी फिकी एकतरा नी मूविंग एवरेज है जे करा आपा एनू हटाओना चाहिए तैथो हटा आवी साकते हैं सेटिंग च जानने है आरेसई आपा लगी रहन देने हैं आरेसई बेस्ट म में एनू हटा देने हैं ये दी को येटी लोड आपना आरेसई लगा होगा है इते देखो आरेसई फोटिन लिखे होगा है 14 दा मतलब जदो है आरेसाई दी ए लाइन बान दिये तां ए चौदा केंडलां दा हिसाफताव राखती है हिसाफताव केस तरह ये राखती है और आपनू फार्मूले चाहिना वरंदी लोड क्योंकि आपने को सारा कोछ बने अपना यहां मटीरियल है आप इना डीप जाके की करना है आपानु सिंपल दिये नू वरतना की में ओ गल कर देयां क्योंकि बाज ज्यादा ट्रेडर एक अंदे आ पी RSI सिर्फ आपानु ओवर बाट ते ओवर सेल बारी दास दिये होर एदा कोई फाइदा नी पर एदा फाइदा होर भी है गया ओदे बरिया जापा गल करांगे जेकर तुसी ओजान लिया ते ओ ताडेली बहुत ही ज़्यादा फाइदे मंद होगा RSI दी रेंज 0 तो लेके 100 तक होंदी है कदे भी 0 नहीं होगी कदे भी 100 नहीं होगी बासोदे विचाले ही कम दीर होगी ते एदा एक स्टैंडर्ड जा मन्या जान दा है टी तो लेके 70 तक है टी तो जेकर थल्ले होंदी है तो एदा मतलब भी ओ जेड़ा अपा चीज देख रह दी है तो उदा मतलब भी ओ ओवर बाट होगी यानिके उन बाड़ी ख्रीद दी गई उदा प्राइज बड़ा उपर हो गया ते उन प्राइज थलिया होगा ये दो चीज़ां बारे आपनों RSI इंडिगेट करती है पर कि ये दो चीज़ां अपने लिए काफी ने नहीं RSI आपनों दो चीज़ां दास्ती है बहुत वदिया गाले कि ये दे तो आपनों एपता लगदा है भी वाकी है सही है नई उदे लिए आपनों एक कंसेप्ट वर्तना पेंदा है जीदा ना है डैवर्जेंस और डैवर्जेंस देखनों ता बड़ा तकड़ा या शब्द ल होवे ते एतरों ए चीज तुझी चीज कोई कट दी पई देशती होए यां RSI कट दी पई देशती होए यानि के दोवां वेच जड़ा है गया गैप वद रहा होवे या ओधो उल्ट गैप काट रहा होवे तो ओधो ए हुंदा है डैवर्जेंस ते उन्हों आपनों वर्तन लग देन्द है भी होण जड़ा प्राइज है गया ओवर बॉट जोँचे यां ओवर सोल्ड जोँचे तो बाद प्राइज ज़्यादा वदेगा यां कटेगा यह आपन दसुगा डैवर्जेंस डैवर्जेंस देखो साव तो पहला आपन गाल करते हैं बीरिश डैवर्जे थी बेरिश डाइवर्जन्स तो पाँ जदो आपन पता लगो भी एदो बाद हाँ प्राइज भी थल्ले आ सकते हैं तो ओधे लिए आपका की करना है भी पहला दा आपका देखना है कि आरसाइज जड़े टॉप है गया पहले टॉप ना लो दुझ्जा टॉप लो बने हैं त दुझे पासे जड़ा अपना प्राइज जड़ी भी चीज़ता आ पा देख रहे हैं क्रिप्टो करन्सी दर देख हैं या किसे शेर दाओ देख रह्यैं, ओधे जड़े टॉप बन रहे हैं, तॉप न मतल्चल जड़े हाई बन रहे है, पहले हाई देना लो दुझ्जा रहे है जदो मुझ खुल रहे है तो ओदो बाद प्राइज थले जान दी संभावना हुन दी देखो जड़ा अपना चार्टे ओता दिखा रहे है के हाई बन गया हाईर हाई बन गया पर जड़ा अपना इंडिकेटर है ओपन दुखा रहे है इंडिकेटर दा जड़ा हाई बन से बीरिश मतलब हेठा नू ओना डिगनी मार्केट डैवर्जंस ता मतलब ओही गयाप जड़ा में दस्या सी उने ते मूँ खोल रहे है यानि के जे आपा प्राइज नू ते आरेसाई नू दो में ओधे जबाड़े मननिये ता जबाड़े इस तरह उपन हो रहे हैं ते जदो अपां बीरिश डवर्जंस देखना है तो टाप देखो RSI धे टाप देखो ते एथरों प्राइज दे टाप देखो चार्ट जड़ा आपां देख रहे हैं ओह दे टाप देखो जे प्राइज अब नवाद रहेने ते एतरों RSI धे टाप डाउन जा रहेने तमorig आपना बious देखो प्राइज कटेया भी आरेसा ही अपन शो कर रही सी बिज़डा ओधे टॉप है गया ओ फेठानु आए ते एथ हो अपना प्राइज जड़ा सी ओपर नुगया ते ओधो बार प्राइज कटेया एसी अपना बीरिश डेवर्जन्स वोसे तरह जे आपना बुलिश डेव यहाँ जिनानों आपा बॉटम कहा दे नया ओ देखने होंगे ता पुलिश डेवर्जन्स देखो जड़ा अपना चार्टे ओधे यह जड़े लो है गया दूजा लो पहले लो नालो थल्ले बने आ ते जदो के एतरों ऑरैसाई ज़ेखिये ता दूजा पहले लो नालो उपर बनेया यानि के चार्ट आपनू दासरे के प्राइज थले आया ते इंडिगेटर आपनू दासरे के प्राइज होनो उत्ते जाएगा ते ओदो बाद प्राइज देखो एदो बाद वद्यावी उपर नू गया ते ए आपना हो गया bullish divergence होन bullish divergence ते bullish divergence आपां देखना कदो है ओधे लिए आपां ते आंते नहां है गया price action दा price action दा कि में क्योंकि bullish divergence ओधे बनेगा जदो price थले आ चुक्या होए है न एता नहीं प्राइज आपना टॉप ते या बहुत वाद गया ते ओथे आपां bullish divergence देखिए नहीं ओधे आपां देखन दी कोई लोड नी bullish divergence आपां ओधे देखना है जिते price अल्रेडी बड़ा थले आ गया ते bullish divergence एदो उल्ट देखना है जिते price उत्ते होया यानि के जो भी आपां ओसवेले दा time frame लेके चल रहे है क्योंकि हरे एक time frame दा वक्रा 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 RSI हुन दा है जर क्योंकि हरे एक time gap दे वक्रे वक्रे टॉप ते bottom या higher high lower low ये साब कुछ हुन दे है हरे एक time frame दा एक वक्राई pattern हुन दा है तो एस करके जड़े time pattern दे according आपां देख रहे है या ओधे वेच जदो आपना price लो ते हुन दा है तो आपना bullish divergence बारे देखना है तो जदो आपना price आप हुन दा है उपपर हुन दा है ओधो आपां bearish divergence बारे टेखांगे क्योंकि कदे वी कोई भी market है ओपर नीचे उपर नीचे एस तरह एक cycle दे रूप वेच चल नहीं हुन दी है तो एस करके एजड़े divergence है गया एह ही आपनू फैदा है गया जड़ा RSI आपनू सई तरीके बाकी oversold ते overbought जोन ता आपानू दासता ही दासता है ते एदे नाल नाल एट divergence जरूरत आँच रखना ते मैंनू उमीद है कि तानू ए bullish divergence ते बीरिश डिवर्जन परे जरूर पता लाग्या हुँ एक आल जरूरत आँदेगनी है कि बीरिश डिवर्जन आपा टॉप नू म बीरिश वेले आपा उपरले टेखने है गया उपरली ट्रेंड लाइन ते बुलिश वेले आपा हेडली ट्रेंड लाइन टेखनी है जड़े उन्हादे लोण मुलाओन आली एतों बिना एक hidden divergence भी हुँँ हुँँद है hidden bullish divergence ते hidden bearish divergence जे कर तुसी ओधे बारे भी जानना अंदाई ते एनू लाइक करो शेर करो ते बात बाद कमेंट करो ठेंक यू